हेलो दोस्तों गूड माणिंग श्राकत है आपका फिर से मेरे एक नए ब्लॉग में तो दोस्तों आप सभी कैसे हैं अच्छे होंगे मैं भी एकदम मस्तू तो दोस्तों आज की ब्लॉगिंग के सर्वातोरी है मेरी सुबव के 7 वजे से और आज का ब्लॉग मेरा जल्दी से खानाव में जल्दी बॉके बिर दूर करने drink विज्ट से पर आज मैं जल्दी बसूर कर लिया है। दोस्तों अभी तो दूप नहीं आइंक है। तो दोस्तों मेरा नास्ता तो बन चुका है और अभी हजबन जी जाएंगे ड्यूटी तो उनको नास्ता देती हूं तो दोस्तों पहले में और ये अभी हो रहे हैं ड्यूटी जाने के लिए तयार तो दोस्तों नास्ता बनाए हैं मैंने भिंडी की सब्जी और रोटी जो मेरे हजबन की फेवरेट है और अभी जूते पहने रहे हैं आपे तो अभी इनके लिए मैं नास्ता लेके आ गई हूं तो अभी यह खा रहे हैं नास्था तो अभी यह वीडियो में देखेंगे ने खाते टाइम यह न बोलते हैं न कुछ तो दोस्तों मेरे हैज़्बेंची चले गए है नास्था करके और अभी लग गई है अच्छी सी दूप पर ये धूप जो है इसमें ठंडी-ठंडी हवा भी हो रही है दोस्तों तो अभी कम मौसम दिखा थी हूँ मैं पहले आपको और यह देख सकते हैं पहाणा पे बरब जमी होई है तो दोस्तों अभी मैं खाना बना लेती हूँ तो खाना बनाने का टाइम हो गया है तो बनाते हैं दोस्तों खाना तो दोस्तों खाने में बना रहे हैं घर की डाल तो यह सारी मिक्स डाल है घर वाली तो यह घर की डाल बना रहे हैं दोस्तों तो दोस्तों खाना बनाने के बाद मेरा नहाना धोना भी हो गया था और कपड़े वगेर भी धूलिये थे मैंने और अभी हमारा खाना हो गया है और ममी पापा उपर गाउं में आज शराद है तो ममी पापा लोग शराद में गए हैं और घर पे मैं हूँ तो मैंने तो खाना वगेरा खा लिया है दोस्तों और दोस्तों नाने के बाद धूप भी चले गई थे आप देख सकते हैं मौसम आस्मान में बादल चाये होए हैं और हलकी हलकी धूप लगी है अभी और काफी ठंडा हो गया है मौसम दोस्तों तो दोस्तों इस बार मुझे माईके से सूट और साड़ी मिली मैंने सोचे क्योंनों मैं आपको भी दिखाती हूं तो दोस्तों चलिए आपको भी दिखाते हैं मुझे माईके से कैसे साड़ी और कैसा सूट मिला है और किस ने दिया है सूट तो मामा लोगों ने दिया है और सा दिखाते हूं आपको तो चुन्नी में इस तरीके से लेस है चारो तरब और काफी सुन्दर चुन्नी है तो मुझे काफी पसंद आई चुन्नी तो अब मैं आपको सूर दिखाते हूं दोस्तों तो दोस्तों यह सूट है पूरा रैड कलर का और बहुती सुन्दर सूट है तो सारी दी है वाबन मैं ने ग्रीन कळलर की फिर ग्रीन और गोल्डन कळलर की ड़ुन रघ्राह ay और गोल्डन खळार के बॉर्डर oke तो काफी अच्छा है और पिटिकोट बीडिया है पाफी deh साथ लगी साडी तो यह देख सकते हैं दूस्तां आप काफी है और मुझे भी बहुत अच्छी लेग है तो दोस्तों मैं थोड़ा धूप भने तो दोस्तों मैं आपको मिलूंगी थोड़ी देर में तब तक की लिए बाई तो दोस्तों धूब सेखते सेखते मेरी ननाद और मेरी बहन भी आ गई है और यह कह रहे हैं कि इधर घूमने चलते हैं तो दोस्तों अभी चलते हैं घूमने तो आपको भी ले चलते हैं मर्चवा वाली रौड पर गहें घर वाली रौड पर बाख, और मेरी बेहन वाइं लेंगे जा रही है, मुझे मेरी बहन का तो दोस्तों आज छुट्टी भी थी तो मैंने सोचा क्यों ना सिलाइ सेंटर की छुट्टी थी मेरी तो मैंने सोचा चलो थोड़ा घूम घाम कभी कभी दोस्तों घूमना भी जरूरी होता है यह इनके उल्टे-उल्टे काम देख सकते हैं तो दोस्तों अब यह पुल कुछ टाइम बात बन जाएगा यह हमारा यह पुल का अगजान सिदा तो पुल बनने के लिए कुछ टाइम है चलो तो दोस्तों फाइनली अभी हम यहां पर मर्चवारी के फूल पर पहुंच गए हैं और यहां पर एक दो चार फोटो लेंगे और रील से बनाते हैं दोस्तों तो पहले थोड़ा फोटो लेते हैं और रील से बनाते हैं तो दोस्तों आप चलते हैं सिदा घर फोटो अगेर अभी सूट हो गया है और अब चलते हैं सिदा घर की तरब तो अभी हम सब को लग गई है थकार और हम घर बीजा रहे हैं मन महीं कर रहा घर जाने को पर भूख तरने लगी पर मुझे लग गई है इनको लगी होगी हम तो फूस फूस के खा क्या आपके तो जब हम घर पहुचिंगे तब दिखाएंगे आपको सीधे बाई ये तो दोस्तों अभी हम घूंके घर आ चुके हैं और अभी काफी थकान भी लग गई है तो अभी बनाते हैं चाई तो अभी अभी चाई बतो अभी मैं मनाओंगे चाई तो अभी सभी पिएंगे हम चाई ठकान लगे सब को तो चाई पीने के बाद अभी ये सभी जाने लगे हैं घर मानास बाई मानास बाई जाओ अब जाओ ओब